पूरी दुनिया महादेव का दिया खा रही है, पूरी दुनिया आशुतोष तुम ऑर्डर दानी, भगवान महादेव का अवतार है भगवान श्री हनुमान जी महाराज।
सच। ये भी ये भी काफी लोगों को नहीं पता। अभी मैंने हनुमान जयंती पे ही, जयंती पे भी आपने कुछ बोला था, मैंने लिखा था हनुमान जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं, उस पर भी काफी लोग बोलने लगे।
हाँ।
तो एक बार आप बता ही दीजिए कि क्या है इसका सच।
देखिए, हनुमान जयंती का ये वीर रील बहुत वायरल भी हुआ हमारा। मैंने कई जगह इसको बोला कि लोग हनुमान जयंती आने से कुछ दिन पहले ही जो फेसबुक या इंस्टाग्राम या ये बोलता हूँ उनको मैं, जिनको बस कुछ कभी पढ़ना लिखना नहीं है, बस उन्होंने सुनी सुनाई बातें उठानी होती है।
<laughs> हाँ।
क्या हनुमान जयंती नहीं, हनुमान जन्मोत्सव कहो, जन्मोत्सव कहो, जयंती उनकी होती है जो मर जाते हैं, जो मर जाते हैं, हनुमान जी तो अमर हैं।
जन्मोत्सव होता है, आप गलत बोल रहे हैं। हाँ।
भाई जयंती का अर्थ होता है जिनकी जयों का कोई अंत ना हो।
संधि विच्छेद भी तो करना सीखिए आप।
हाँ, दूसरा दूस बिल्कुल दूसरा हनुमान जी तो परम, ये कब से परंपराएं चली आ रही हैं।
अगर आप
जयंती शब्द आज भी कौन से कैलेंडर में चेंज करा के दिखाओ, तुम करवाओ कैलेंडर में चेंज सबसे पहले तो।
पंचांग के अंदर, कैलेंडर के अंदर कहीं भी चेंज नहीं होगा।
हाँ, वहाँ चेंज करवाओ, पहले पहले वहाँ चेंज करवाओ
सही बात। तो जयंती में मैंने लिखा कि महादेव के ग्यारहवें अवतार, बहुत मैसेजेस आए मेरे पास कि ये तो हमें पता ही नहीं था महादेव के। तो इस माध्यम से मैं आपसे जानना चाहता हूँ, मेरे को जितना पता है पुंजिक स्थला नाम की उनकी माता थी जो अप्सरा थी, पुंजिक स्थला, जो कि अगले जन्म में दुर्वासा ऋषि के श्राप की वजह से उनका जन्म हुआ था। विराज शायद उनके पिता का नाम था, और अंजनी, और उनकी शादी हुई थी केसरी से। और इसमें एक और कहानी है, मुझे बताइएगा कि कितना सही है कितना गलत है। मैंने पढ़ा था ये कि जैसे भरत जैसा तुम मम प्रिय भरत संभाई, तो ऐसा बोला जाता है कि संतान प्राप्ति के लिए राजा दशरथ ने यज्ञ किया था और उस यज्ञ का एक फल उठा के एक चिड़िया लेके चला गया था और वो केसरी के घर में अंजनी माता के वहां पे गिर गया और उन्होंने वो फल खाया, और इसीलिए बोला जाता है कि श्री राम के भाई जैसे ही हैं हनुमान जी।
जी।
और वहां पे ये कितनी सत्य घटना है ये?
देखिए, रामचरितमानस में ये वर्णन नहीं है, वाल्मीकि रामायण में भी ये वर्णन नहीं है, लेकिन रामायण शत कोटि अपारा, रामायण कितनी बनी है आज तक?
जी ठीक है,
शत कोटि, इतनी कोटि कोटि रामायण लिखी जा चुकी है, सबने अपने अपने कुछ मत दिए।
सैकड़ों, हम्म।
लेकिन मैं आपको सत्य बताऊं, मैं प्रैक्टिकल जीवन जीने में ज़्यादा विश्वास रखता हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
आप ज़्यादा ये पूछने से बढ़िया कि भाई कहाँ से क्या क्या ये सब करने से बढ़िया यार इतना राम नाम भज लो ना।
हाँ बिल्कुल ठीक।
हाँ, ज़्यादा अब ये एसी हमें हवा दे रहा है, हमने बटन ऑन कर दिया, उसको कूलिंग पे सेट कर दिया 16 से 25 तक, जहाँ हवा चाहिए इतना ही सीख लो ना।
हम्म।
अब तुम उसको कारीगरी सीखनी कि ठंडी हवा कहाँ से आ रही है, कौन सा पाइप लगा है, कहाँ से कूलिंग हो रही है, क्यों बिना मतलब के परेशान होते हैं, ठंडक ठंडक ले लो।
हम्म। आम खाओ गुठली मत गिनो।
हाँ, तो कुछ लोग इसमें बड़ा विवादों में पड़े रहते हैं, ये ये ये।
सही बात। हम्म।
दूसरा, ये डंके की चोट पर है कि श्री हनुमान जी शंकर के अवतार है।
हम्म।
जेहि शरीर रति राम सो, सोई सादर ही सुजान।
हम्म।
रुद्र देह तजिनेह बस, हरते भय हनुमान।
मान।
रुद्र देह तजी, अपनी रुद्र की देह त्याग कर नेह वश, राम से प्रेम के वश, वो हरते भय हनुमान।
हम्म। मान।
क्या शंकर शंकर बन के हनुमान जी बिना बने क्या राम की सेवा के लिए नहीं आ सकते थे धरती पर?
आ सकते थे, बिल्कुल आ सकते थे।
लेकिन उन्होंने दिखाया कि देखो मैं चांदी का हूं, कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्र हारम।
हम्म। करुणावतारम
एक जगह भगवान महादेव को कहा है चारु चंद्रावतंसम, आप चांदी के हैं, लेकिन हनुमान जी किसके हैं?
हारम। हम्म। सोने के।
सोने के। भगवान शिव ने दुनिया में दिखाया राम की सेवा के लिए शंकर भी कैलाश छोड़कर धरती पर आए तो भगवान उसको चांदी से प्योर गोल्ड बना देते हैं,
आ हा हा हा, क्या बात, क्या बात है।
भगवान उसको गोल्ड बना देते हैं। इसलिए मैं कहता हूं कंचन होत खरो, राम सेवा करते जाओ, हनुमान जी का नाम भजते जाओ, दुनिया में स्वर्ण की तरह सूर्य की तरह चमका देगा मेरा बाबा आपको। विकट वेश मुख पंच पुरारी वानराकार विग्रह पुरारी, शंकर स्वयं है वो।
हाँ।
लेकिन तुलसीदास जी क्या कहते हैं? शंकर सुवन। लेकिन कुछ लोगों ने पूजे श्री राम भद्राचार्य जी गुरुदेव भगवान, उन्होंने भी कहा है कि भाई शंकर स्वयं, ठीक है, ये दोनों ही बातें सत्य है।
केसरी नंदन। मैं उनकी बात पूछने वाला था आपसे। स्वयं कि वो एक तरीके से पुत्र भी हो ही गए और स्वयं हैं।
पुत्र भी हैं। इसका वर्णन शिव महापुराण में मिलता है।
जी।
जब भगवान विश्व मोहिनी का अवतार लेकर के आए तो शंकर उन पर मोहित हो गए।
हाँ, मोहित हो गए।
ये बिल्कुल बिल्कुल शिव महापुराण की कथा है। और जब शंकर जी उन पर मोहित हुए तो दौड़ने लगे और दौड़ते दौड़ते उनका तेज स्खलित हो गया।
अच्छा।
उसको भगवान केसरी ने अंजनी माता के कर्ण से उनके गर्भ में प्रविष्ट किया।
हम्म। हाँ।
इसलिए शंकर का तेज होने के कारण वो शंकर सुवन भी हैं।
हाँ। ओ, इसके अंदर एक कहानी सुनी थी मैंने कि शंकर भगवान, चूंकि रावण उनके भक्त थे, तो शंकर भगवान खुद कारण नहीं बनना चाहते थे रावण के वध का, तो उन्होंने वायुदेव को, पवन देव को ये बोला, दिव्य पुंज शब्द था कि दिव्य पुंज बोला कि जो अंजनी माता है उनके गर्भ में आप स्थापित कर दीजिए। अब ये दिव्य पुंज क्या है ये भी नहीं समझ में आया मुझे, वो हिंदी में लिखा हुआ था। और चूंकि उन्होंने ये काम किया तो उन्होंने महादेव ने उनको वरदान दिया कि ये जो हनुमान जी हैं ये पवन पुत्र भी कहलाएंगे। वैसे तो केसरी नंदन है, तो इस व्याख्यान को थोड़ा सा डिस्क्राइब करेंगे कि दिव्य पुंज क्या था।
बिल्कुल, बस बस ये बिल्कुल आप ठीक पहुंच गए वहीं। दिव्य पुंज का अर्थ जो बालक संतान पैदा करने की पुरुष की शक्ति होती है, वो वो भगवान शिव का स्खलित हुआ तो वहां से उसको कर्ण मार्ग से प्रविष्ट कर दिया गया।
ओके, ठीक है।
तो यही वह दिव्य पुंज है। इसलिए उनको कहा जाता है तेज प्रताप महा जगबंदन।